आज मैं आपके साथ ब्लैक हेयर पे एक ऐसी रेमडी लेकर के आई हूँ जो की बहुत ही इफेक्टिव होने वाली है आपके सफेद हेयर के लिए क्यूंकि आपके जितने भी सफेद हेयर है चाहे जड़ से हों चाहे हाफ एन हाफ हों वह सब को दूर कर देगी और इसमें आप आपको बहुत ज़्यादा चीजें भी इस्तेवाल नहीं करनी है बिल्कुल घरेलू चीजे आपको 100% और्गैनिक एंड बिना केमिकल वाली चीजें इस्तेवाल करनी है तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है इसका प्रोसेजर कैसा है कैसे लगाना है स्टेप बेस्ट बनाने के लिए आपको चैने बोल और इसमें डालनी है आपको ब्लैक हिना तो वन चमच मैं यहां पर आड़ कर रही है और यह इसी में था देखिये लगा हुआ है पुरा एंड टू स्पून मैं इसमें ब्लैक हिना एड़ कर रही हूं और मैं आपको यह बताऊंगी कि किस तरीके से हम अपने बालों को इंस्टेंटली ब्लैक कर सकते हैं बिल्कुल नेच्वल तरीके से विदाओड किसी केमिकल के एंड ब्लैक हिना के बारे में मैंने आपको बताया कि यह हंडेड पर्शन ऑर्गैनिक होती है नेशल होती है आप बिना साइड इफेक्ट के बिना किसी डाउट के इसको इस्तिमाल कर सकते हैं वर तक कि इस इस्तिमाल करने का तरीका सही होना चाहिए गलत तरीके । ने निकलने शुरू हए या फिर ऑफ और हाफ बाल प्राइड मेरों क्या आड़ ओर इसमें किया किन और कि स्थरीक ULTIB divers का इसमेंगे इसी बिल्कुल ले सकते हैं आप इसे कीबिंब fist औरन्लाइन यो नाव सकते हैं क्रूसरेअ से फृटर्ड ने सकते हैं और फिर ओल्लाइन भी पर्चered कर सकते हैं मैंने इसे online purchase किया है ये 300 ml का है और ये हमारे immune system यानि हम इसको पीवी सकते हम इसे बालो में भी लगा सकते हम इसे skin में भी लगा सकते ये तीनों तरीके से हमारे मतलब चीज में काम करता है चाहे आप skin के लिए करे या फिर hair के लिए करे या फिर आप अपने immune system को मजबूत करने के लिए करें स्टॉंग करने के लिए आमला juice हमारे बालो के लिए बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि आमला juice हमारे बालो को treat करता है potion देता है treat करने के लिए ये हमारे बालो को काला करने के लिए treat करता है यह हमारे बालों को नरिश करने के लिए treat करता है and everything यह हमारे बालों को बहुत ही अच्छा सा color देता है काला dark जो blackest color होता है वो देता है तो आपको इसमें इतना add करना है कि यह अच्छे से paste इसका ready हो जाए और without lumps के and बिल्कुल thick paste नहीं चाहिए क्योंकि हमें बालों में से लगाना है तो आपका जो यह consistency होनी है वो थोड़ी सी लिक्विट सी होनी चाहिए बहुत ज्यादा वैसी नहीं होनी चाहिए कि बहुत ज्यादा थक्की सी हो जाए क्योंकि थक्की जब हो जाएगी यह बहुत कि जड़ों में apply करना है आपको इसको अच्छे से हम यहां पर mix कर लेंगे तो गाईज आप देख सकते हैं मैं यहां पर अच्छे से अगर बच्ता है इसके बाद आप इसको अपने esplits में लगा सकते हैं आप अपने हaer में लगा सकते हैं तो सबसे पहले हमें ध्यान ये देना है कि हमें अपने रूर्स में इसका इसका इस्तमाल करना है और आप देखेंगे आप जब वाश करेंगे तो आपके कई लोग कहते हैं जब वाश करने के बाद हमारा जो हम पैक लगाया रहते हैं जब देखने में तो ब्लैक लगता है और और वाश कहने के बाद निकल जाता है तो ऐसा कुछ नहीं होगा इसको लगाने के बाद आपके बाल में से ब्लैक बिलकुर नहीं निकलेगा और नहीं आपके बाल काले से सफेद होंगे आपके बाल काले ही रहेंगे तो उमीद करते हूँ वीडियो अच्छी लगी हो जानकारी अच्छी लगी हो और बिल्कुल कम remedy के साथ effective चीज़े मैंने आपके साथ 100% national चीज़े बताई है यूसफुल लगी हो तो प्लीज इससे like and share दोनों कीचेगा चैनल में न्यू है और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि और भी अच्छी अच्छी आपको वीडियो देखने को मिरे और नोटिफिकेशन आपको झाल को झाल को